हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि dc wire aluminium wire में दोस्तों करंट जो है वो कितना लॉस होता है। सपोज दोस्तों हमारा जो solar panel है वो 12 वोल्ट आउटपुट सप्लाई क्रिएट करता है, तो क्या वो 12 वोल्ट हमारे बैटरी तक, रियल 12 वोल्ट जो है हमारी बैटरी तक पहुंच पाता है कि नहीं। तो ये सारा कुछ हम प्रैक्टिकली जानेंगे और एम्पियर के माध्यम से भी टेस्ट करेंगे और वोल्टेज के माध्यम से भी टेस्ट करेंगे। सपोज दोस्तों हमारा solar panel जो है वो 5 एम्पियर आउटपुट सप्लाई क्रिएट करता है हमारे solar panel के पास, तो वही दोस्तों हम एम्पियर मीटर से टेस्ट करेंगे और वही हम dc wire को कनेक्ट करने के बाद हम चेक करेंगे नीचे पर, नीचे आके जहाँ पर हमारी बैटरी के साथ कनेक्ट हुआ है वहाँ पर हम टेस्ट करने वाले हैं कि 5 एम्पियर हमारी बैटरी तक पहुँच रहा है कि नहीं, तो कितना Current Loss हो रहा है, ये सारा कुछ हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारे वीडियोस पे कुछ दिन पहले एक कमेंट भी आया था, हमारे एक सब्सक्राइबर ने कमेंट किया था कि Aluminum Wire इतनी ही ज़्यादा अच्छी होती है तो लोग बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करके कॉपर एक्सपेंसिव वायर जो होती है वो उसको क्यों इस्तेमाल करते हैं। और solar के लिए हमने आपको बताया था कि dc wire ही बेस्ट होती है, उसका कुछ मैंने खासियत बताया हुआ था कि वो पानी में ख़राब नहीं होता है, धूप में ज़्यादा ख़राब नहीं होता है और डबल लेयर से बना हुआ होता है, जिसकी जिसके चलते उसकी लाइफ भी अच्छी होती है। और लेकिन दोस्तों ये नहीं बताया था कि करंट जो है वो कितना लॉस होता है। जहाँ तक दोस्तों मैं आपको बता दूं कि कॉपर वायर में थोड़ा सा Current Loss होता है, जो कि उसको जिसका कैलकुलेशन होता है पॉइंट एट। इलेक्ट्रॉनिक में दोस्तों एक फॉर्मूला ही है कि Current Loss का एक हमें निकालना होगा इलेक्ट्रॉनिक में, तो हम कैसे निकाल सकते हैं, तो उसको पॉइंट एट से हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो उसका पावर फैक्टर निकल के आ जाता है, मतलब उतना करंट जो है लॉस होता है। लेकिन दोस्तों क्या वो डीसी में उतना Current Loss होता है कि नहीं होता है, ये हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं और लाइव टेस्ट भी करने वाले हैं। तो सभी से यही रिक्वेस्ट रहेगा कि वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और इस चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को भी लाइक जरूर कीजिए। हमारे चैनल पर दोस्तों solar बैटरी से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल हैं, आप चाहें तो देख सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और आपको बताते हैं।
तो दोस्तों ये रहा हमारा dc wire जो कि माइक्रोटेक का है और फोर स्क्वायर एम एम का है। और सबसे पहले हम टेस्ट करेंगे कि हमारी बैटरी तक कितना करंट पहुंच रहा है। और इसको दोस्तों हमने परचेस किया हुआ था, उसका सारा वीडियो बनाया हुआ है, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, उस वीडियो को देख देख पाओगे। तो सबसे पहले हम इसका एम्पियर टेस्ट कर लेते हैं अपनी बैटरी के पास कि लंबा वायर जोड़ने के बाद कि हम कितना एम्पियर मिल रहा है solar से और कितना वोल्टेज मिल रहा है। उसके बाद दोस्तों हम चलेंगे solar panel के पास, उसके बाद हम फिर से वोल्टेज और एम्पियर टेस्ट करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों नीचे solar बैटरी के पास हमारा जो है करंट पहुँच रहा है 4.57 एम्पियर। और वोल्टेज की बात करें दोस्तों तो हम अपने मल्टीमीटर को चेंज कर लेते हैं वोल्टेज मोड में। अब यहाँ पर वोल्टेज अगर हम देखें तो हमारा वोल्टेज शो कर रहा है, अभी हम देख लेते हैं दोस्तों, और उन्नीस पॉइंट आठ, मतलब दोस्तों कि नाइनटीन पॉइंट एट वोल्टेज यहाँ पर शो कर रहा है। अब दोस्तों चलते हैं अपने छत पे और solar panel के पास और दिखाते हैं। यहाँ पर देख पा रहे हो हम दो solar panel को आपस में कनेक्ट करके यूज़ कर रहे थे, एक है हंड्रेड हंड्रेड वाट की दोनों पैनल है। और यहाँ पर दोस्तों हमने बैटरी के पास जो वायर गया हुआ है इसका कनेक्शन हमने हटा दिया हुआ है और दोनों solar panel को आपस में कनेक्ट किया हुआ है, ठीक है। तो बैटरी के पास जो कनेक्शन गया हुआ था, जो वायर कनेक्ट हुआ था, उसको हमने सिंपली हटा दिया है। तो सबसे पहले हम वोल्टेज देख लेते हैं। याद रखिए 19.8 वोल्ट हमें मिल रहा था वायर को कनेक्ट करने के बाद नीचे हम जहाँ पर चेक कर रहे थे वायर कनेक्ट होने के बाद। अब दोस्तों वायर को हम हटा दिए हैं, अब सिर्फ हम solar panel का करंट और वोल्टेज देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम वोल्टेज देख लेते हैं, उसमें हमें मिल रहा था उन्नीस पॉइंट एट, उन्नीस पॉइंट आठ। तो यहाँ पर देख सकते हो उन्नीस पॉइंट आठ ही हमें एकदम एग्जैक्ट वोल्टेज जो है मिल रहा है, मतलब कि वोल्टेज में एकदम कटौती नहीं हुई है, करंट जो है वोल्टेज एकदम लॉस नहीं हो रहा है। अब दोस्तों हम करंट की बात कर लेते हैं, तो करंट देख लेते हैं कि कितना करंट जो मिल रहा है यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको क्लियरली सब कुछ पता चल जाएगा कि कितना Current Loss हो रहा है, कितना वोल्टेज लॉस हो रहा है। अब करंट की दोस्तों बात करें तो यहाँ पर चार पॉइंट, यहाँ पर चार आठ करंट मिल रहा है, चार पॉइंट चार सात वहाँ पर मिल रहा था और चार पॉइंट चार आठ यहाँ पर मिल रहा है। मतलब कि अगर करंट भी की बात करें तो दोनों एकदम इक्वल है दोस्तों, तो एकदम परफेक्ट है दोस्तों। कोई भी यहाँ पर करंट जो है लॉस नहीं हो रहा है, कोई भी वोल्टेज भी लॉस नहीं होता है। जो लोग के मन में ये सवाल था उसका जवाब मिल गया होगा I hope. तो दोस्तों I hope कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें।